हाय दोस्तों, आपकी चुगली वाली चाची आ गई। चाची आई है तो बहुत ही मज़ेदार खबर लाई होगी ना। हाँ दोस्तों, Sonakshi Sinha Ne Kyo Kaha Bhad Mein Jaaye Duniya। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सोनाक्षी ने ऐसा क्यों कहा। हाँ दोस्तों, ये तो आप लोगों को पता ही है कि सोनाक्षी सिन्हा जहीर इकबाल के साथ सात साल तक रिलेशनशिप में थी और दोस्तों जब भी उनसे जब भी उन्होंने शादी के लिए सोचा तो दोस्तों कुछ लोग उनके कहते थे कि तुम्हारा तो धर्म अलग है, कोई कहता था कि तुम्हारी तो कल्चर अलग है, कोई क्या कहता था, कोई क्या कहता था। पर दोस्तों सोनाक्षी और जहीर ने सोचा कि सोनाक्षी और जहीर ने सोचा कि जब हम दोनों की लाए हम दोनों एक दूसरे को लाइक करते हैं और रिलेशनशिप में भी हैं तो क्यों ना हम दोनों शादी कर ले। हाँ दोस्तों, तब सोनाक्षी सिन्हा ने जहीर से कहा कि दुनिया का क्या है, भाड़ में जाए दुनिया। अगर हम दोनों को एक दूसरे के साथ कंपेनियनशिप अच्छी लगती है और हम दोनों एक दूसरे के कंपेनियन बनना चाहते हैं तो हमें दुनिया से क्या लेना देना। हाँ दोस्तों, तब जब जहीर इकबाल और सोनाक्षी सिन्हा ने शादी का फैसला लिया तब सोनाक्षी ने कहा कि दुनिया को भाड़ में जाने दो। और दोस्तों फिर उन दोनों ने शादी कर ली और उनकी शादी में शामिल हुए उनका परिवार और उनके कुछ खास दोस्त। हाँ दोस्तों, ऐसा ऐसा करने पर सोनाक्षी ने कहा था कि दुनिया भाड़ में जाए। हाँ दोस्तों, तो ऐसे ही आपके फेवरेट सितारों की खबरें जानने के लिए आप लोग हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं, ताकि चाची आती रहे और आपके सितारों की खबरें आपको सुनाती रहे। तब तक के लिए मैं चलती हूँ, बाय बाय।